Hey friends, welcome you on Siddharth live और लेकर आ गया हूं एक और बेहतरीन बेहतरीन सा रिव्यू। आज हम लोग रिव्यू करने वाले हैं NIT TRICHY के एक बहुत शानदार ब्रांच जिसका नाम है N.D.T, जिसको बोलते हैं नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग, और ये होने वाला है एक ब्रांच रिव्यू। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने ब्रांच रिव्यू को। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग एडमिशंस की। तो एडमिशंस के बारे में मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो एडमिशन का मोड है वो है CCMT। यहाँ पर CCMT के थ्रू एडमिशन होता है NITs में, जैसे कि आपको पता है। गेट स्कोर जनरल में मिनिमम 580 तक चला जाता है N.D.T ब्रांच का। और अगर आपको NIT TRICHY में एडमिशन लेना है तो आपको मिनिमम 6.5 CGPA या 60% क्राइटेरिया आपको फॉलो करना चाहिए। बात कर लेते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन की। तो जैसे कि मैं आपको बता दूं इसके डिपार्टमेंट के बारे में। डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स के अंदर ये आता है, जहां पर एक MSc कोर्स है और इसके साथ साथ एक M.TECH कोर्स है। ये मतलब मास्टर ऑफ साइंस BSc वाला है और ये M.TECH में यहाँ पर N.D.T है। और आपको एक सबसे बढ़िया बात बताऊं कि N.D.T जो ब्रांच है सिर्फ NIT TRICHY में है, तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज उन लोगों के लिए हो जाती हैं जो N.D.T में कुछ करना चाहते हैं। अलाउड जो ब्रांचेज हैं वो या तो मैकेनिकल हैं या तो प्रोडक्शन है। इसके साथ साथ जो क्लास स्ट्रेंथ है वो है 24। नए बैच जो इस साल आया है उसकी बैच है 26, इससे पहले जो बैच था उसकी थी 20। इसके साथ साथ आपको बता दूं इस ब्रांच का पर्पस क्या है। तो इस ब्रांच का पर्पस है कि आपको किसी भी मटेरियल को डिस्ट्रॉय किए बिना उसके डिफेक्ट्स का पता लगाना। और आपको जिस तरीके से पता है N.D.T हर जगह होती है, आप मोटरसाइकिल से लेकर एरोप्लेन तक हर जगह नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर बन जाता है। इसके साथ बात करते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन, जैसे कि अटेंडेंस इस ब्रांच में कितनी चाहिए। तो मिनिमम यार 75% अटेंडेंस अपनी क्लासेस के ड्यूरिंग मेंटेन करो। इसके साथ साथ आपको शाइन मारने जाना पड़ता है M.TECH का, जिससे आपको स्टाइपेंड मिलता है। लोड एंड प्रेशर की बात करूँ तो लोड बहुत मॉडरेट है, थ्योरी बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। थ्योरी जो रिलेटेड है वो फिजिक्स से ज़्यादा रिलेटेड है एज कंपेयर टू आपके मैकेनिकल पोर्शन के। एग्जाम की बात करूँ तो यहाँ पर दो मिड सेम्स होते हैं और वन एंड सेम होता है, जिसके साथ साथ आपको असाइनमेंट भी मिलते हैं। तो असाइनमेंट एक सेमेस्टर में आपको 3-4 असाइनमेंट मिलते हैं अलग-अलग प्रोफेसर से, और यहाँ पर जो असाइनमेंट का प्रेशर होता है वो काफ़ी ज़्यादा कम होता है। बात कर लेते हैं टीचर्स की। तो टीचर्स का बता दूं बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हैं, बट थोड़ा सीरियस रहो क्लास में, थोड़ा क्लास का डेकोरम बना के रखो। लैब्स बता दूं under physics department Ojas building में लगती हैं, और जो क्लासेस हैं वो ओरियोन में लगती है। N.D.T का कोई सेपरेट डिपार्टमेंट नहीं है। एक हमारे यहाँ NIT TRICHY में एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है जिसका नाम है ओजस, जिसके अंदर डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री और डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स लगता है, वहीं पर यहाँ की लैब लगती है N.D.T। बात करते हैं प्लेसमेंट्स की। तो प्लेसमेंट्स का बताऊँ तो यहाँ पर जो इंटर्नशिप है तो 40% लोग यहाँ पे इंटर्नशिप्स करते हैं। वो इंटर्नशिप जनरली लोग IIT मद्रास में करते हैं, हम मतलब सीनियर्स भी करते थे और मेरे साथ वाले भी कर रहे हैं और उसके बाद वाले भी करेंगे। डिपार्ट यहाँ पे एक सेंटर ऑफ टेस्टिंग है तो जनरली वहाँ पे ही जाते हैं 40% लोग।
और जिससे उनका रियल टाइम ग्रोथ हो नॉलेज का। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं 60% जो लोग हैं वो लोग कैंपस में ही रहते हैं और कैंपस में प्रोजेक्ट करते हैं और बहुत सारी वेरियस मैकेनिकल कंपनीज और एनडीटी कंपनीज में बैठते हैं। प्लेसमेंट की बात करूं तो यहाँ पे 90 अबव का बता दूं आपका प्ले पैक, प्लेसमेंट पैकेज है 90% अबव, जिसका एवरेज प्लेसमेंट 5 से 6 लाख रहता है। एवरेज पैकेज मैं मानता हूं इसका एनडीटी ब्रांच का कम है, कोर में पैकेज थोड़ा कम रहता है, बट यहाँ पर जो ग्रोथ है 2-3 साल बाद वो बहुत ज़्यादा है, इसलिए एनडीटी को लोग प्रेफर करते हैं। कंपैरिजन बता दूं तो लोग सबसे ज़्यादा पहले वेल्डिंग को प्रेफर करते हैं और एनडीटी को और आप मेटलर्जी को अपने हिसाब से, अपने चॉइसेस से, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से इंटरचेंज कर सकते हो, ठीक है। इसके साथ साथ ऐसा नहीं है कि एनडीटी मेटलर्जी के बच्चे सिर्फ कोर में ही जाते हैं, ये लोग डेटा साइंस में, सीएस में, सॉफ्टवेयर डेवलपर में और भी बहुत सारी मैनेजमेंट की कंपनीज, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में भी जाते हैं। आज का जो वीडियो था वो इतना ही था। अच्छा, आशा करता हूँ आप लोग को जो इन्फॉर्मेशन थी वो अच्छी लगी हो। तो अगर अच्छी लगी हो तो एफबी, इंस्टा और Telegram को ज्वाइन कर लो अच्छी अच्छी अपडेट्स के लिए, और हमारे साथ बने रहो, जुड़े रहो। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, और अपने छोटे भाइयों सब लोगों को गाइड करते रहो और उनकी भी हेल्प करते रहो, उन्हें अच्छा कॉलेज दिलाने में, अच्छा ब्रांच रिव्यू में बताने में। बने रहें, जुड़े रहें, देखते रहें Siddhartha live Siddhartha Shukla के साथ। नमस्कार।